हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, मैं sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, प्रतिदिन गाय, कुत्ता और कौवे को रोटी देना ये हमारी नहीं बल्कि हमारे शास्त्र की मान्यता है। शास्त्र में कहा गया है कि मनुष्य जो है सामर्थ्यवान जीव है और इसे अपने भोजन से पूर्व गाय, कुत्ते और कौवे को कम से कम जरूर भोजन देना चाहिए। इन तीन जीवों को संतुष्ट करने से जीवन में आ रही समस्त बाधाएं और परेशानियां दूर होती हैं। देखिए, वैसे तो जीव को कभी भी आप भोजन किसी समय करा सकते हैं, खिला सकते हैं, लेकिन यदि जीवन में आप अपने किसी लाभ के लिए दे रहे हैं, कोई समस्या है आपकी, उसके लिए यदि आप इन तीन जीवों को भोजन करा रहे हैं तो कुछ नियमों का, कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो यदि आपके जीवन में कोई कामना नहीं है, आप बस इस तरह से ही इन जीवों के प्रति आपका प्रेम है और आप इन्हें भोजन दे रहे हैं, तब ज़रूरी नहीं है कि आप इन नियमों का पालन करें। लेकिन हाँ, आप किसी तकलीफ, किसी परेशानी से गुजर रहे हैं तो इन नियमों को ध्यान रख करके गाय, कुत्ते और कौवे को यदि रोटी खिलाते हैं तो बहुत सारे आपको लाभ होते हैं। दोस्तों, मैं अपनी वीडियो में भी आपको लगातार बताती हूँ कि आप गाय, कुत्ते और कौवे को रोटी देना चाहिए आपको, क्योंकि ये प्रत्यक्ष रूप में लाभ मैंने देखा है और जो लोग इस कार्य को करते हैं वो देखते हैं। कौवे और कुत्ते से जुड़ी हुई बहुत सारी जानकारियाँ मैं आपको दे चुकी हूँ। देखिए, वैसे आपको ये बातें बहुत छोटी लग सकती हैं, लेकिन वास्तव में यदि हमारे शास्त्रों की माने तो ये बात छोटी नहीं है। सबसे पहले बात करते हैं गाय की। गाय में आप जानते हैं 33 कोटि देवी देवताओं की जो है वास होता है। तो गाय को यदि आप एक रोटी खिलाते हैं तो उससे 33 कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। ग्रहों के होने का भी, यानी गाय के अंदर हमारे 9 ग्रहों के होने का भी जो है कि प्रमाण प्राप्त होता है। तो अब आप समझिए, प्रतिदिन एक मनुष्य जो है ना तो इतनी पूजा कर सकता है, ना ही 9 ग्रहों को शांत कर सकता है। तो सबसे अच्छा जो हमारे ऋषि मुनियों ने बात बताई, सबसे अच्छी जो निचोड़ कहे जाते हैं, वो बताया कि मात्र एक रोटी। ये रोटी कैसे देना है, यदि आप लाभ के लिए देखते हैं, देखिए दिन में कभी भी किसी भी समय आप दे सकते हैं, लेकिन आप लाभ के लिए यदि देना चाहते हैं तो घर के सुबह की पहली रोटी लेकर के और आप गाय को खिला दें। इससे मैं बता रही थी आपको कि देखिए, प्रतिदिन ना तो 33 कोटि देवी देवताओं की पूजा हर कोई कर सकता है, ना 9 ग्रहों को संतुष्ट कर सकता है। तो इसके लिए बहुत आसान उपाय कहें तो यह है कि एक रोटी अपने घर की जरूर गाय माता को निकालें। अगली चीज़ बता दूं दोस्तों, वहीं पे यदि कोई घर की पहली रोटी को ग्रहण करता है तो उसे क्या होता है। सबसे पहले तो उस व्यक्ति को राहु दोष लगता है। राहु का दोष जो है मन को भ्रमित करता है। व्यक्ति को रंक से राजा और राजा से रंक, यदि सही स्थिति में है तो रंक से राजा भी राहु बनाते हैं, लेकिन व्यक्ति जान नहीं पाता है और कुंडली के दोषों में इतनी बुरी तरह से लपेटे में आ जाता है कि उसका जीवन समाप्त हो जाता है। और ये संभव नहीं है कि हर कोई अपनी कुंडली जो है वह दिखाए, जानकारी रखे। इससे अच्छे ये उपाय हैं जिनको कि बिना किसी समस्या के आप कर सकते हैं। घर में सबके रोटी बनती है और पहली रोटी गाय माता को निकालें। मेरे कहने का सिर्फ और सिर्फ यही अर्थ है।
असर तो आपको देखिए 1 महीने 2 महीने में भले ही न दिखे, लेकिन इसका असर दिखता है, ये अक्षरशः सत्य है। इस बात को आपको समझना। जिन लोगों ने गाय, कुत्ते और कुत्ते को रोटी देने का अपना नियम बनाया 2 साल, 4 साल, 5 साल तक, उनके घर में निश्चित रूप से समृद्धि सदा सदा के लिए वास करती ही करती है। इस बात को ध्यान रखें। वहीं पे बात करें कौवों को, तो जैसा कि इस समय पितृपक्ष प्रारंभ है, कौवे का आना जो है पितृपक्ष में पितरों की जो है वह शांति और उनकी जो है कि आत्मा की तृप्ति का प्रतीक कौवा माना जाता है। लेकिन क्या सिर्फ पितृपक्ष में ही कौवों को भोजन देना चाहिए, उसके बाद नहीं देना चाहिए? तो मैंने बताया कि हमारे शास्त्र का नियम है कि कौवे को यदि आप रोटी देते हैं तो वो आपके पितरों तक जाता है। मैंने इसके संदर्भ में आपको बहुत विस्तृत बातें भी बताई है, तो उसको भी थोड़ा ध्यान दीजिए आप। और कौवे को प्रतिदिन, तो देखिए आवश्यक नहीं है कि आपके यहाँ कौवे आए ही आए, कोई समस्या नहीं, आप छत पे उनके लिए कुछ रोटी, कुछ दाना, और कौवे के स्थान पे कोई भी चिड़िया, कोई भी जीव, गिलहरी, चिड़िया कुछ भी आकर के यदि खाती है तो भी आप लाभ के भागी बनते हैं। यदि किसी को नौकरी नहीं मिलती है तो 7 प्रकार के अनाज ले लें, जिसको सतंजा भी कहा जाता है। ये अनाज मिले हुए दुकान पे भी आपको मिल जाएंगे। घर भी आप इन अनाजों को मिला करके किसी एक स्थान पर रख दें और सुबह सुबह इनको रोटी दें। घर पे यदि संभव हो तो छत पे या फिर बालकनी में इनको पीने के लिए पानी की व्यवस्था करें। इससे यदि आप रोजगार करते हैं तो आपके रोजगार में वृद्धि होती है, नौकरी नहीं मिलती है तो नौकरी में वृद्धि होती है। अब बता दूं ये कैसे होता है। देखिए शास्त्र कहते हैं कि आप तो सामर्थ्यवान है, आपके पास तो हाथ है, आप मेहनत करेंगे, काम करेंगे और आप अपने भोजन का व्यवस्था जो है वो कर लेंगे। पर ये जीव जो अपने भोजन की स्वयं व्यवस्था नहीं कर पाते हैं, हालांकि ये भी बहुत अधिक प्रयास करते हैं, परिश्रम करते हैं, लेकिन फिर भी इन्हें नहीं प्राप्त हो पाता है। तो यदि आप उनके भोजन की व्यवस्था करते हैं तो नारायण आपके भोजन की स्वयं व्यवस्था करते हैं। तो यदि आप चाहते हैं कि आपका कार्य व्यवसाय बहुत अच्छी तरह से चले, जीवन में भोजन की कमी ना हो, धन की कमी ना हो, तो ये नियम आपको बनाना होगा कि अपने छत पे या फिर बालकनी में चिड़ियों के लिए दाना डालें, कौवे आए, चिड़िया आए, जो भी आए वो खाए, पानी पिए, तो इससे जीवन में आपको बहुत समृद्धि मिलती है। सरकारी नौकरी के लिए भी रामबाण उपाय बताया गया है। 7 प्रकार के अनाज ले लें, यानी कि चना, जौ, गेहूं, इस तरह के चावल, इस तरह की चीज़ें मिलाकर के 7 अनाज लेकर के प्रतिदिन खिलाएं। किसी चौराहे पे जा कर के और जहाँ पे पक्षी वगैरह आते हैं वहाँ पे दाना डालें। इससे जीवन में आ रही रुकावटें दूर होती है, सरकारी नौकरी के योग बनते हैं। अब बात करेंगे कुत्तों की कि कुत्ते को रोटी देने से आपको कौन सा लाभ प्राप्त होता है। तो दोस्तों एक चीज़ बता दूं कि कुत्ते को रोटी देने से सर्वप्रथम तो आपको कुत्ते को रोटी देना कब चाहिए, तो मैंने आपको पूर्व में ही कहा कि यदि आपको लाभ की आवश्यकता नहीं है, बस आप इन जीवों को संतुष्ट करना चाहते हैं तो आप कभी भी कर सकते हैं।
लेकिन कुत्ते को रोटी देने का सही समय जो है वो रात्रि में है। रात्रि यानी कि देखिए कुत्ते का संबंध जो है शनि से भी माना जाता है, राहु केतु शनि। और जब रात्रि के समय की आखिरी रोटी यानी कि जब पूरी रोटी बन जाए तो अंतिम रोटी पे कुत्तों का अधिकार होता है, ऐसा हमारे शास्त्र और ऋषि मुनि बताए हैं। तो इसमें भी आपका लाभ है। कोई भी चीज़ें ऐसे नहीं बताई गई हैं कि बस आपको बता दिया और आपको कोई लाभ ना हो। देखिए जब आपके शनि खराब होते हैं तो बहुत ज़्यादा आप परेशान हो जाते हैं, जीवन में बहुत ज़्यादा दुखदायी स्थिति हो जाती है। तो ऐसे में यदि आप इन नियमों को करते रहें तो आपके ऊपर शनि की ढैया आए, साढ़े साती आए, कोई भी परिस्थिति आए, आपको टस से मस नहीं कर पाती है। तो करना ये होता है कि रात की अंतिम रोटी आप बना लें, यदि संभव हो तो आप तेल लगा लें सरसों का और तब जा कर के इन कुत्तों को आप खिला दें। लेकिन मैं कोई बहुत बड़ा नियम पालने को आपसे कहती भी नहीं हूँ, इसलिए मैं यही कहती हूँ कि आप साधारण सी अंतिम रोटी को उठाइए और एक नियम बना लीजिए कि जैसे ही आपके घर का मुख्य दरवाज़ा बंद होगा आप कुत्तों के लिए रोटी डालेंगे। एक चीज़ और बता दूँ आपको कि यदि आप डालते होंगे कुत्तों को रोटी तो आपको अनुभव होगा, लेकिन आप जो है एक दिन, 2 दिन, 10 दिन यदि कुत्तों को एक स्थान पे रोटी देंगे तो आपको याद रहे या न रहे, कुत्ते उस स्थान पे आना प्रारंभ कर ही देते हैं उस समय पे, उस स्थान पे। तो आपको कुत्तों को रोटी देने का बस एक नियम बनाना चाहिए। इससे शनि शांत होते हैं, राहु केतु की कृपा प्राप्त होती है। और एक तो ये पुण्य आपको अलग से मिलता है क्योंकि आपने निरीह जानवरों का पेट भरा। यदि जो लोग देते होंगे कमेंट में बताइएगा, देखिएगा एक रोटी के लिए कुत्ते कैसे भाग करके आते हैं। तो आप सोचिए कि आपने बैठे बैठे कितने पुण्य कर्म कर लिए। आप पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन यदि आप किसी बेजुबान भूखे जानवर का पेट भरते हैं तो उसका पुण्य अलग ही होता है। और आप तो जानते हैं कि हर जीव में परमात्मा का वास होता है, चाहे वो जीव हो, जंतु हो, मनुष्य हो, कोई भी हो, सब में परमात्मा का वास होता है। और किसी को संतुष्ट करना अपने आप में ही एक बहुत बड़ा जो पुण्य का कार्य है वो होता है। तो ये चीज़ रखिए। और जिन नियमों की मैंने बात कही वो वही नियम है कि आपको गाय की रोटी जो है वह सुबह के समय देनी चाहिए और कुत्ते की रोटी रात के समय देनी चाहिए। और आप जो है मैंने बताया कि आप चिड़ियों को रोटी चिड़ियों को जो है दाना किस प्रकार दें। और आप परेशान ना हो कि कुत्ते आपकी रोटी कौवे तो आपके अनाज नहीं खाते हैं, चिड़िए खा जाते हैं, कोई समस्या नहीं। आपने रखा कौवे के लिए कोई भी जीव खाया, आपको पुण्य वही मिलेगा। और ये कहने सुनने वाली बात नहीं है, जो लोग इसको करते हैं जीवन में समृद्धशाली और प्रभावशाली बने रहते हैं। अब आप ये बिल्कुल मत कहिएगा कि मैं 2 महीने से कर रहा हूँ, 4 महीने से, 1 साल से मेरे अंदर जो है, मेरे घर के अंदर परेशानियाँ बनी हुई। आप करते रहिए, आप करते रहिए, बिल्कुल भी इन चीज़ों को आप लाभ के लिए मत कीजिए, बस आप इसलिए कीजिए कि क्योंकि आपको किसी बेजुबान जानवर का पेट भरना है, बस ये सोच कर करिए। बाकी तो भगवान है, वो देते ही देते हैं। आपका किया गया एक भी पुण्य कार्य भगवान अपने पास रखते ही नहीं है, बिल्कुल नहीं रखते। आपको भी मिलेगा, सही समय आने दीजिए और आने पे अवश्य ही सबको प्राप्त होता है। तो ये नियम ज़रूर ध्यान रखिए और उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।